जन्माष्टमी तिथी बुधवार 6 सितंबर 2023 को दोपहर 3 बचकर 37 मिनट से शुरू होगी ये तिथी 7 सितंबर 2030 के दिन शाम 4 बचकर 14 मिनट पर समाप्त हो रही है जन्माष्टमी पूजा का शुम महूर्थ रात्री 12 बचकर 2 मिनट से 12 बचकर 48 मिनट तक रहेगा इस मुहूर्थ में लड़ु गोपाल की पूजा अश्चना की जाती है पुराणों की माने तो श्री कृष्ण का जन्म रात्री 12 बचे रोहनी नक्षत्र में हुआ था इसी माने तक एनुसर गिरहस्त जीवन वाले 6 सितंबर को जन्मोत्सव मना रहे है इस दिन रोहनी नक्षत्र का संयोग भी बन रहा है ऐसे में लोगों का ये सवाल है कि जन्माष्ट में वरत में पानी का पीना चाहिए आपको बता दिन कि जन्माष्ट में वरत निर्जला नहीं रखते इसे आप पूरा दिन फलाहार खाकर रख सकते हैं रात 12 बजे भगवान के जन्म के बाद वरत का पारण कर सकते हैं या अगले दिन सूर्योदय के बाद इस दिन वरत रखने वाले कुछ नियमों का पालन जरूर करें खासकर आपको पूरे दिन जल ग्रहन करने की तो छूट होती है लेकिन सूर्यास्त के बाद भगवान के जन्म के समय तक जल ग्रहन करना वर्जत है साथी साथ आप पूरे दिन केवल एक बार ही फलाहार का सेवन कर सकते हैं पारण के समय भगवान का भोग खाकर ही वरत खोले फलाल असे वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले